पांसो करोर से ज्यादा बजट की फिल्म पॉलियांच सेलमन की रिलीज को महज़ कुछ दिन बचे हैं तीस सितंबर को यह रिलीज हो रही है इतनी वहईञी फिल्म है लिहाँ से लेकर हिंदी मैं ये तो जानकारी है कि मारें रत्नम की कई बड़ी फिल्म रिलीज हो रही है जिसमे एश्वरेर राय हम रोल में है लेकिन फिल्म है क्या? इसे लेकर क्या बाते हैं, इस पर बहुत कम चर्चा है आज की दौन में फिल्म की रिलीस से पहले उसके प्रमोशन का बहुत महत्व है खासकर पैन इंडिया फिल्मों के प्रमोशन का दायरा तो बहुत ही ज्यादा है उत्तर से दक्षण तक की तमाम फिल्म सर्कित में जाकर प्रमोशन करना आसान नहीं है वक्त की डिमांड यही है फिल्म भ्रमास्ट को ले लिए इसके फ्रमोशन के लिए यान्वखडी रन्वी तपूर आलिया भट ने पूरे देश में परिक्रमा की साउथ में बहुबली फेम फिल्मेकर एसेस राजा मॉली को प्रेजेंटर बनाकर वहां की ओडियन्स के वीच पैट बनाने की कोशिश की नतीजा सामने है फ्लॉप होते होते फिल्म हिट हो गई लेकिन पॉनियन सेल्वन के प्रमोशन को लेतर के भी उम्मीदे यहीं थी खासकर हिंदी पट्टी के दर्शकों के पीज ऐसा हूना जरूरी इसले भी था क्योंकि कहानी से लेकर गलाकार तक सब साउथ से जुड़े हैं लेकिन ऐसा नहीं किया गया फिल्म का प्रमोशन से ली कई बेहतर बता रही हैं तमाम सीन और किरदारों के लुक्स की तारीफ की जा रही है बीएफेक्स और आधनिक तत्नी के इस्तेमाल से युद्ध के सीन को भयावय बनाने की पूरी खोशिश की गई है यह बिल्कुल वैसा ही सिनिमा है मनीरत्नम जिसके लिए जाने जा प्राइम वीडियो को 125 करोन में पेच लिए है लेकिन फिर भी इस फिल्म का हिंदी बेल्ट में बिल्कुल प्रमोशन ना किया जाना फिल्म को कुछ नुकसान दे सकता है पोनियन सिल्वन दो हिस्सों में बन रही है और इसी नाम से लिखी गई काल्की की कहानी कर आधारे थ इसका कितना नुकसान होगा फिल्म को या कितना फाइला होगा यह तो वक्ती बताएगा